दिल्ली में पानी की किल्लत को लेकर जबरदस्त घमासान मचा हुआ है। भारतीय जनता पार्टी ने आम आदमी पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं। पार्टी के सांसद, नेता या फिर कार्यकर्ता दिल्ली में पानी के संकट को लेकर आम आदमी पार्टी को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। बीजेपी दिल्ली के कई इलाकों में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उनके पार्टी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रही है। वहीं आप विधायकों ने केंद्रीय जल शक्ति मंत्री सी आर पाटिल से मिलने के उनके आवास पहुंचे, लेकिन उनसे मुलाकात नहीं हो पाई। लेकिन इसी दौरान एक बड़ी खबर निकल कर आई। छतरपुर में दिल्ली जल बोर्ड का जो ऑफिस था वहां पर अज्ञात हमलावरों ने तोड़फोड़ कर दी। अज्ञात हमलावरों ने दिल्ली जल बोर्ड के ऑफिस की खिड़कियां तोड़ दी। सामने जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें साफ तौर पर नजर आ रहा है कि पूरे ऑफिस में कांच बिखरा हुआ पड़ा है। अब वहीं इस पूरे मामले पर भाजपा के नेता रमेश बिधूड़ी ने एक बड़ा बयान दिया है। क्या कुछ कह रहे हैं रमेश बिधूड़ी और भाजपा कार्यकर्ताओं को लेकर उन्होंने क्या कहा, चलिए आपको वो भी सुनवाता हूं।
देखो, हमारी एक ही मांग है, केवल हमें ये बताएं कि दिल्ली में दो हज़ार चौदह में तेरह में जब आप पहली बार पचास दिन की सरकार में, तब भी नौ सौ पचास एम जी डी पानी था, आज भी नौ सौ पचास से एक हज़ार एम जी डी पानी है। दस साल में पांच लाख लोग प्रतिवर्ष दिल्ली में बढ़ जाती है जनसंख्या, रोजगार के लिए बाहर से लोग आ जाते हैं, दिल्ली की नेचुरल पॉपुलेशन बढ़ती है। पच्चीस लाख लोग अगर बढ़ गए पांच साल में, पचास लाख लोग बढ़ गए दस साल में, लेकिन एक भी एम जी डी का कोई नया ट्रीटमेंट प्लांट केजरीवाल ने नहीं लगाया है। जो कांग्रेस के प्रपोजल के थे, वजीराबाद में सौ एम जी डी का था, ओखले में सौ एम जी डी का था, उन्हीं को दस साल में पूरा कर देते आप। साढ़े बारह सौ एम जी डी, तेरह सौ एम जी डी अब दिल्ली के लोगों को पानी चाहिए, वो है नहीं। तो इसीलिए ये जो भ्रष्टाचार में संलिप्त सरकार है, भ्रष्टाचार से अपने आप को बचाने के लिए एक नैरेटिव एक पेश करने के लिए केजरीवाल दिल्ली का बेटा, केजरीवाल को बंद कर दिया। वो भ्रष्टाचार में लगे हुए थे, पहले शराब घोटाले में, फिर शीश महल का घोटाला, अपना बंगला उनका जो बनाए साठ सत्तर हजार करोड़ में, उनमें लगे हुए बचाने में। जल बोर्ड में पिछले दस साल में ऑडिट ही नहीं हुआ है, सत्तर हजार करोड़ के घाटे में जल बोर्ड है। इसके लिए भी atishi बता देना कि सी ए जी बार बार चिट्ठी लिख चुकी है कि आप ऑडिट कराइए, क्यों नहीं ऑडिट कराते जी भैया आप। इसीलिए टैंकरों की संख्या बढ़कर आज तीन सौ हो गई है। घोटाले में टैंकर जाते हैं गलियों में, पांच पांच सौ हजार में गरीब लोगों से पैसा लेकर टैंकर बेचते हैं। ट्यूबवेल जो लगती है संगम विहार में जाकर देखिए, विधायक जहां ट्यूबवेल लगेगी वहां की गलियों के लोगों से दस दस बीस हजार रुपए, दस पंद्रह लाख रुपए इकट्ठा करते हैं, तब वो ट्यूबवेल लगती है। जो लोग दस हजार रुपए देते हैं ट्यूबवेल उनके काबू में आ जाती है। तो ये भ्रष्टाचार युक्त सरकार है, इससे मुक्ति के लिए हमने आज मांग रखी है।
आज atishi जो है जल मंत्री, उन्होंने दिल्ली पुलिस कमिश्नर को कंप्लेंट दी है।
ये नौटंकी करने से कोई फायदा नहीं है। मैं atishi से पूछना चाहता हूं, पिछले एक महीने में क्या किया आपने? पिछले दो महीने में क्या किया आपने? क्या मालूम नहीं है गर्मी आएगी, दिल्ली में पानी की समस्या बढ़ेगी, कूलरों में पानी ज्यादा वेस्ट होगा, व्यक्ति गर्मी में दो बार नहाने की कोशिश करता है, व्यक्ति दस गुना ज्यादा पानी पीता है गर्मी के अंदर। क्या भेजा नहीं है इनके अंदर? क्या किया दो महीने में?
केवल नौटंकी करते रहे, कभी जेल में जाना, कभी केजरीवाल को बाहर लाना, कभी केजरीवाल को लेकर घूमना, कभी उसकी पत्नी को लेकर घूमना। ये अठहत्तर हजार करोड़ रुपया का फंड है दिल्ली का, ये दिल्ली वालियों का, दिल्ली वासियों का पैसा है, आपके इनके किसी बपौती का पैसा तो है नहीं वो। तो उस पैसे को अगर जल बोर्ड का ऑडिट कराया होता, कितना पैसा, पचास परसेंट लीकेज है आज दिल्ली जल बोर्ड के अंदर, पाइपों के अंदर पाइप फटे पड़े हैं, पचास परसेंट पानी लीकेज में चला जाता है, क्योंकि जल बोर्ड के अधिकारियों के पास वो व्यवस्था सिस्टम ही नहीं है। नए पाइप, पुराने पाइप गल गए, उनको बदलने के लिए कोई प्रयास नहीं किया दस साल में, इसके कारण ये हाहाकार मच रहा है।
आज पब्लिक ने पूरा शीशा तोड़ दिया है।
स्वाभाविक है, जब पब्लिक गुस्से में होगी तो पब्लिक तो कुछ भी कर सकती है, लेकिन मैं भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को इस बात के लिए धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने आके लोगों को कंट्रोल किया, क्योंकि ये सरकारी संपत्ति भी हमारी संपत्ति है, जनता की संपत्ति है, इसको नुकसान करने का कोई लाभ नहीं है और न इसको नुकसान करने से कुछ हासिल होने वाला है। तो मैं लोगों से भी ये निवेदन करूंगा कि भविष्य में फिर विरोध तो प्रकट करें लोकतांत्रिक पद्धति के अंदर, लेकिन ऐसा जिससे जनता का नुकसान हो, पब्लिक का नुकसान हो। अब ये शीशे जल बोर्ड के पैसे से आएंगे, इतने पैसे में एक और टैंकर खरीदा जा सकता था जी, तो इसीलिए ये ऐसा नुकसान नहीं करना चाहिए।
तो फिलहाल आप कैसे देखते हैं रमेश बिधूड़ी के इस बयान को, साथ साथ दिल्ली के जो जल बोर्ड ऑफिस में तोड़फोड़ हुई उसे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और पेज को फॉलो करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।